Corona return, corona के खिलाफ सरकार की तैयारी तेज हो गई है। युद्ध स्तर पर तैयारी की जा रही है। एयरपोर्ट्स पर कल से रैंडम टेस्ट शुरू किया जाएगा। मास्क को फिलहाल अनिवार्य नहीं किया गया है। बूस्टर डोज के लिए नोजल वैक्सीन को मंजूरी मिल चुकी है। 27 दिसंबर को देश भर में होगी कोरोना मॉक ड्रिल। ये ब्रेकिंग न्यूज इस वक्त हम आपको दे रहे हैं। कोरोना को लेकर अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। एयरपोर्ट पर कल से रैंडम टेस्टिंग शुरू कर दिया जाएगा। फिलहाल मास्क को कंपलसरी नहीं किया गया है, लेकिन हाँ, कोरोना से निपटने के लिए तमाम इंतजाम किए जा रहे हैं। केंद्र सरकार पूरी तरीके से अलर्ट है। राज्य सरकार ने भी कमर पूरी तरीके से कस ली है और 27 दिसंबर को मॉक ड्रिल किया जाएगा और मॉनिटरिंग खुद देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर रहे हैं। तो ये छह तस्वीरें आपके टेलीविजन स्क्रीन पर देखिए। लगातार बड़ी बैठक बुलाई जा रही है, हाई लेवल मीटिंग की जा रही है और कोरोना को लेकर सरकारें पूरी तरीके से अलर्ट है और एयरपोर्ट पर टेस्ट किए जा रहे हैं, क्योंकि एयरपोर्ट पे ही सबसे पहले एयरपोर्ट हॉटस्पॉट बन जाता है, इसीलिए एहतियात बरता जा रहा है, सावधानी बरती जा रही है और एडवाइजरी भी जारी किया गया है। हालांकि अभी मास्क को कंपलसरी नहीं किया है। संसद की तस्वीर निकलकर सामने आई जहां पर लोकसभा और राज्यसभा के सभापति और प्रधानमंत्री मास्क पहने हुए नजर आए थे और पीएम खुद नजर बनाए हुए हैं।
जितने भी हमारे हॉस्पिटल्स हैं उसमें कोविड को लेकर जो हमारे आईसीयूज थे उनको सक्रिय किया जाए, उनको ठीक किया जाए। हमारे जो ऑक्सीजन प्लांट्स हैं उनको सुचारू रूप से चालू रखा जाए और जितने भी हॉस्पिटल्स में कोविड को लेकर के पहले जो तैयारियां थीं उनको पुनः हम पूरा करके करेंगे। हम सतर्कता इसलिए बरत रहे हैं कि दुनिया के दूसरे राष्ट्रों से खबरें कोविड की लेकर के चिंताजनक आ रही हैं। हम पहले से ही सतर्क होकर के काम करें।
Corona के लिए पूरी तरीके से हर दिन जो है हमारी तैयारी है, कोई चीज़ घबराने की ज़रूरत नहीं है लोगों को, सब कुछ जो है काबू में है। और माननीय मुख्यमंत्री जी, हम लोग रेगुलर जो है रिपोर्ट जो आता है वो हम लोग रिपोर्ट देखते रहते हैं। हमने कल भी कहा था, कल तक जो एक्टिव केसेस थे लगभग 3 ही हैं, तो ऐसी कोई घबराने की बात नहीं है।
चलिए, सुबह का भूला हुआ शाम को घर वापस आ जाए उसको भूला नहीं कहते हैं। तो अभी जो है हमारे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जी ने इस पर गंभीरतापूर्वक पहल की है और हमने भी हमारे एसीएस साहब के साथ और हमारे विभाग के साथ बैठक किया। एसीएस साहब ने सारे उपायुक्तों को पत्र लिखा है और दुनिया के देशों में जिस तरीके से फिर से कोरोना का दंश झेल रहे हैं दुनिया के देश, विशेष करके चीन वगैरह, तो उसको दृष्टिगत करते हुए हम लोग पूरी तरीके से तैयार हैं।
जो केंद्र सरकार के जो जो दिशा निर्देश होंगे उसका हम पालन करेंगे। और ये बात तो सही है कि हम सबको ये सुनिश्चित करना चाहिए कि हम अपने को, अपने परिवार को इस संक्रमण से बचाएं। अभी चिंता की आवश्यकता नहीं है, परंतु चिंतन की आवश्यकता तो है। और जिस प्रकार से चाइना में तेजी से ये फैला है और बाकी देशों में भी फैला है, तो हमें ये सुनिश्चित करना है कि हम अपने देश की जनता को बचाएं।
तो हमारा यहाँ atmospheric situation compare to China it is very different and herd immunity develop हो गई है, डरने की कोई बात नहीं है। लेकिन आपके माध्यम से हर रोज हमारी जनता जो देखती है मीडिया पे, तो उनको अपील करने के लिए हमारे सीएम डीसीएम साहब ने प्रिकॉशनरी मेजर्स लेने के लिए बता दिया है।
देखो, हमारी पूरी तैयारी है, प्रिकॉशन डोज हमने लगवाए हैं और पूरी निगाह है, पूरी जांच की जा रही है। जांच के लिए पूरे संसाधन हमारे पास है, पूरी निगाह है। अभी नॉर्मल केस है, 2, 4, 5 केस जयपुर में आते हैं, कहीं और आते होंगे, बाकी कहीं कोई स्थिति ऐसी नहीं है जिससे कोई स्थिति खराब हो या कोविड की कोई शिकायत हो।
उधर रायपुर में कोरोना को लेकर प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट है। विदेश से लौटे 2 लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए उनका सैंपल भेजा गया है। कोरोना के नए Variant BF.7 को लेकर सरकार, शासन, प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट है। रायपुर में कोरोना के एक्टिव मामलों की संख्या 4 है। कोरोना अलर्ट के बीच एमपी से राहत भरी खबर है। एमपी में पिछले 24 घंटे में कोरोना का एक भी केस नहीं आया है। Madhya Pradesh में पॉजिटिविटी रेट 0 है। एमपी में कोरोना के एक्टिव केसेस 7 है। खंडवा और भोपाल में 3-3 केसेस है और इंदौर में 1 पॉजिटिव केस है। हर पॉजिटिव केस की होगी जीनोम सीक्वेंसिंग। नए Variant को लेकर सैंपल सेंटर भी तय कर दिए गए। भोपाल के सैंपल की जांच एम्स में होगी। इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर, सागर। इंदौर से हेमंत शर्मा, अमृतांशी जोशी भोपाल से और सत्या राजपूत रायपुर से जुड़े हुए। सबसे पहले इंदौर लिए चलते हैं, आर्थिक राजधानी, वहां पर भी एक पॉजिटिव केस है। फिलहाल प्रशासन की तरफ से क्या तैयारी हेमंत?
देखिए, बिल्कुल जैसा कि आपने देखा था कि पिछली बार कोरोना में इंदौर हॉट स्पॉट बना हुआ था और नए Variant के सामने आने के बाद में इंदौर सीएमएचओ ने भी यहाँ पर अलर्ट जारी किया है। सीएमएचओ के मुताबिक यहाँ पर सभी लोगों को अवेयर किया गया है, लोग मास्क लगाएं, ज़्यादा भीड़ भाड़ वाले इलाके में ना जाएं। ये अवेयरनेस यहाँ पर फैलाई जा रही है। अवेयरनेस कार्यक्रम यहाँ पर शुरू कर दिए गए हैं। इंदौर कलेक्टर जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है, इलिया राजा टी, उनके भी निर्देश यहाँ पर हैं कि किसी भी इलाके के अंदर अगर लोग पहुंच रहे हैं तो वहां पर भीड़ इकट्ठा ना करें। इसके साथ साथ मास्क और सैनिटाइजर का उपयोग जरूर करें। देखिए, इंदौर में आने वाले समय में प्रवासी भारतीय सम्मेलन यहाँ पर आयोजित होना है और देश विदेश से कई लोग यहाँ पर पहुंचने वाले हैं, तो इसको लेकर भी यहाँ पर जो स्वास्थ्य विभाग है वो अपनी तैयारियां करता नजर आ रहा है। फिलहाल जो भी लोग यहाँ पर विदेशों से पहुंचे हुए हैं उनकी रैंडम टेस्टिंग जो है वो यहाँ पर शुरू कर दी गई है। जो भी लोग यहाँ पर आ रहे हैं उनकी टेस्टिंग यहाँ पर की जाएगी। इसके साथ साथ अभी जो राज्य सरकार के निर्देश यहाँ पर मिले हैं उन निर्देशों का पालन यहाँ पर करने की बात जो है स्वास्थ्य विभाग कहता नजर आ रहा है। जी।
चलिए ठीक है, सरकार के आदेशों का पालन कहीं ना कहीं किया जा रहा है। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने मास्क पहनने की अपील लोगों से की थी। अमृतांशी, आपने खुद मास्क पहना है, लेकिन भोपाल में लोग इस नियम का कितना पालन कर रहे हैं?
देखिए, अगर हम बात करें तो राजधानी भोपाल में फ़िलहाल मास्क को अनिवार्य नहीं किया गया है, लेकिन इसके चलते जो कोरोना दूसरे देशों में विस्फोट हो रहा है, इसको लेकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज 5:30 बजे एक बड़ी बैठक बुलाई है। बैठक में जो निर्देश हैं, गाइडलाइंस हैं, वो जारी की जाएंगी। हालांकि मास्क को फिलहाल अनिवार्य नहीं किया जाने वाला, लेकिन साफ तौर पर ये लोगों से अपील की जाएगी कि अगर उनकी तबीयत खराब है तो वो जाकर अपना टेस्ट करवाएं, भीड़ भाड़ वाली जगहों पर जाने से बचें और अगर उनको ज़रा सा भी सर्दी खांसी या बुखार कुछ फील होता है तो वो मास्क ज़रूर लगाएं और डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं। देखिए, एक और चीज़ यहाँ पर सरकार साफ कर चुकी है, अगर कोविड पॉजिटिव कोई भी मरीज Madhya Pradesh में आता है, उनकी सबसे पहले जीनोम सीक्वेंसिंग की जाएगी। इसके पीछे की वजह यह है कि जो अब नया Variant आया है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बताया जा रहा है और चीन में हालात देखे जा सकते हैं कि किस तरीके से वहाँ पर बिगड़ चुके हैं। इसलिए अब जीनोम सीक्वेंसिंग जो है वो Madhya Pradesh के तमाम जो ज़िले हैं उनको अलॉट किया गया है और वहाँ पर की जाएगी, चाहे ग्वालियर की बात करें या राजधानी भोपाल की बात करें। एम्स में यहाँ पर जो है लगातार पॉजिटिव सैंपल्स की जांच की जाएगी। लेकिन प्रदेश में फिलहाल यही अपील की जा रही है कि स्थिति ना बिगड़े, क्योंकि राहत भरी खबर यह है कि पिछले 24 घंटे में कोरोना का एक भी केस Madhya Pradesh में नहीं आया है।
चलिए, ये राहत वाली खबर है।
टोटल एक्टिव केसेस हम लोग अगर संख्या की बात करें तो वो 7 है।
मास्क कंपलसरी नहीं किया है, लेकिन अपील सीएम की तरफ से जरूर की जा रही है। हम भी लोगों से ये अपील करते हैं कोविड-19 के नियमों का पालन करें। रायपुर लिए चलते हैं, सत्या राजपूत भी हमारे साथ बने हुए हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि रायपुर में क्या हालात है, प्रशासन की तरफ से क्या दिशा निर्देश और कोरोना को लेकर क्या अपडेट।
देखिए, जो स्वास्थ्य सचिव है आज जो है राज्य स्तरीय बैठक अभी कुछ ही देर पहले जो है शुरू किए हैं और इसमें तमाम जो अधिकारी हैं, सभी जिलों के जो जिला चिकित्सा अधिकारी हैं बैठक में शामिल हुए हैं। अगर हम बात करें 2 दिन पहले तक की स्थिति को प्रदेश में, तो Chattisgarh जो है कोरोना जो है मुक्त हो गया था। एक भी एक्टिव मरीज जो है Chattisgarh में नहीं थे। सभी जिला में जो मरीजों की संख्या जो है शून्य हो चुकी थी। लेकिन अभी हाल में ही 2 लोग जो है यूएस से लौटे हुए थे, जिनका पहले तो जो है किट से टेस्ट किया गया था, पॉजिटिव आई थी, लेकिन आज उसको जो है RT-PCR करने के लिए जो है भेजा गया था, लेकिन उसमें गंभीर जो है वायरस लोड जो है बताया जा रहा है और वो भी रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई है। उसके बाद जो है जीनोम सीक्वेंस के लिए जो है टेस्ट के लिए भेजा जाएगा। तो इस तरह कहीं ना कहीं एक चिंता बढ़ी हुई है। अगर यूएस से लौटी है दोनों महिलाएं हैं और अगर वो पॉजिटिव आती हैं तो किस तरह के दिशा निर्देश है उसके अनुसार जो है प्रोटोकॉल का जो है पालन तो जरूर किया जा रहा है, स्वास्थ्य विभाग का दावा भी है।
जी
और इसी क्रम में अगर हम बात करें तैयारियों को लेकर, अगर Chattisgarh में अगर हम अब तक की बात करें तो 11 लाख से ज़्यादा लोग जो है कोरोना संक्रमित हुए हैं तीनों लहर में, और 14,000 से ज़्यादा लोग जो है जिन लोगों की मौत हुई है, जो कोरोना संक्रमित हुए हैं। तो ऐसे स्थिति में स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड में है। ऑक्सीजन प्लांट लगभग सभी हॉस्पिटल में लगाए जा चुके हैं, वेंटिलेटर तैयार है, ऑक्सीजन बेड की तैयारी चल रही है, ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी ये दावा किया जा रहा है। पिछले दौर में हमने देखा था कि लोग जो है हॉस्पिटल में उनको बेड
तो पिछले बार जो गलती हुई थी, जो चूक हुई थी, वो इस बार रिपीट ना हो, इसके लिए शासन प्रशासन अभी से ही कमर कस चुका है। और डिटेल से जानकारी साझा करने के लिए सत्या, अमृतांशी और हेमंत, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो एक बार फिर से कोरोना दबे पांव पैर पसार रहा है, शासन प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट है, दिशा निर्देश दिए जा रहे हैं, अपील की जा रही है मास्क पहना जाए। और News24 Madhya Pradesh Chhattisgarh भी आपसे यही अपील करता है, कोविड-19 के नियमों का पालन करें, अपने और अपनों का खास ख्याल रखें। तो